So this is what is history repeats itself. Okay, तो ये पैटर्न आपको यहाँ पर भी मिला ट्रेड करने के लिए और ये सेम पैटर्न आपको यहाँ पर मिला। ऑलमोस्ट आइडेंटिकल पैटर्न है, तो आप यहाँ पर भी ट्रेड कर सकते हो, यहाँ पर भी ट्रेड कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, लास्ट वीक भी हम लोगों ने स्विंग ट्रेडिंग की बात करी थी और हम लोगों ने momentum trading हम कैसे कर सकते हैं Price Action और इंडिकेटर को मिलाकर, ये हम लोगों ने देखा था। तो लास्ट वीक हम लोगों ने जिस इंडिकेटर के साथ Price Action को मिलाया था वो था एडीएक्स, और आज हम बात करेंगे momentum trading की, स्विंग ट्रेडिंग की with price action using another momentum indicator that is RSI. तो जैसे मैंने आपको कहा था कि मैं आपके लिए एक एपिसोड्स की एक पूरी सीरीज लाऊंगा जहां पर हम देखेंगे कि किस तरह से आप एडीएक्स के साथ Price Action के साथ स्विंग ट्रेड कर सकते हैं, RSI के साथ स्विंग ट्रेड कर सकते हैं और फाइनली मैकडी के साथ आप कैसे स्विंग ट्रेड कर सकते हैं। तो आज के एपिसोड में, आज की इस सीरीज में हम आपके साथ बात करेंगे RSI के बारे में कि किस तरह से RSI को आप इस्तेमाल करके स्विंग ट्रेड कर सकते हैं। तो जल्दी से चलते हैं अपने बोर्ड की तरफ और शुरू करते हैं समझना। आज हम आपको, अ, RSI के साथ तो स्विंग ट्रेडिंग के बारे में बात करेंगे ही, साथ में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की भी बात करेंगे, एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, फैक्टर की बात करेंगे जो कि होता है multiple time frame analysis. Now multiple time frame analysis क्यों करनी चाहिए और ये क्या होता है एक्चुअली, हम पहले इसको जरा सा डिस्कस करते हैं, क्योंकि हमारी आज की जितनी भी स्ट्रैटेजीज हैं वो मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस के ऊपर ही बेस्ड है। तो मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस, जैसे कि नाम सजेस्ट करता है कि एक से ज्यादा टाइम फ्रेम देखकर आपको एनालिसिस करनी होती है। मैं क्या बोल रहा हूं, एनालिसिस करनी होती है। तो जैसे कि आप डुअल टाइम फ्रेम एनालिसिस कर सकते हैं, ट्रिपल टाइम फ्रेम एनालिसिस कर सकते हैं और बहुत केसेस में चार टाइम फ्रेम की एनालिसिस भी होती है। जब ये सारे टाइम फ्रेम एक ही चीज आपको बताते हैं, जब ये सारे टाइम फ्रेम कंफ्लुएंस करते हैं, उस समय हम ट्रेड करते हैं तो हमारी ट्रेड की एफिशिएंसी जो है वो थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो जैसे कि लार्जर टाइम फ्रेम होती हैं जो कि वीकली आप हम जो, जो भी बात करेंगे ना अपने इस, आ, इस स्ट्रैटेजी के मॉड्यूल में, हम वीकली और डेली की ही बात करेंगे, राइट? क्योंकि, आ, मेरे ख्याल से, आ, जो सबसे सुलझा हुआ सबसे सीधा टाइम फ्रेम होता है वीकली और डेली होता है, जहां पर नॉइज जो होती है बहुत कम होती है और प्राइसेस जो है, ट्रेंड जो है वो आपको एक विकसित तरीके से दिखती है। तो हम डेली और वीकली की ही बात करेंगे। तो हमारे लिए हायर टाइम फ्रेम जो हो गया, एच एफ टी जिसे हम बोलते हैं, हायर टाइम फ्रेम हो गया, आ, आ, ये, आ, वीकली चार्ट, और लोअर टाइम फ्रेम जो हो गया वो हो गया डेली चार्ट, राइट? तो हायर टाइम फ्रेम हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? हायर टाइम फ्रेम देखिए बेसिकली लॉन्गर टर्म चार्ट्स की एनालिसिस के लिए, ट्रेंड एनालिसिस के लिए हम हायर टाइम फ्रेम का इस्तेमाल करते हैं कि ट्रेंड जो है वो हायर टाइम फ्रेम पे क्या कर रही है। जनरली ऐसा देखा जाता है कि जो लोअर टाइम फ्रेम होती है वो हायर टाइम फ्रेम को फॉलो करती है, अनलेस राइट जब टर्निंग पॉइंट आता है तो उस समय लोअर टाइम फ्रेम पे ज्यादा ध्यान देना पड़ता है। वो थोड़ी सी एडवांस स्टडी है, वो हम कभी और बात करेंगे, लेकिन अभी जनरली हम यही देखते हैं कि अगर वीकली टाइम फ्रेम अगर अप होता है तो डेली टाइम फ्रेम जो होता है ना फ्रेंड्स, वो वीकली टाइम फ्रेम के इर्द गिर्द ही घूमता है, राइट। तो इस तरह से ट्रेंड की एनालिसिस होती है। तो हमें वीकली टाइम फ्रेम पे बेसिकली Price Action क्या कर रहा है, ट्रेंड की एनालिसिस करनी होती है, और छोटे टाइम फ्रेम पे हमें ट्रेडिंग प्रॉस्पेक्ट्स ढूंढना पड़ता है कि भाई इस वीकली टाइम फ्रेम के दिशा में हम छोटे टाइम फ्रेम पे अपने आप को कैसे प्लेस करें, कहां पर प्लेस करें और अपनी एंट्री को कहां फाइन ट्यून करें। तो वीकली टाइम फ्रेम पे हमें ट्रेंड देखना है, छोटे टाइम फ्रेम पे हमें अपनी ट्रेडिंग प्रॉस्पेक्ट देखनी है, अपने आप को प्लेस करना है। ओके, तो वीकली टाइम फ्रेम पे हम क्या एनालिसिस करेंगे? वीकली टाइम फ्रेम पे हम ट्रेंड की एनालिसिस करेंगे, momentum की एनालिसिस करेंगे, कैंडलस्टिक्स को देखेंगे, RSI को देखेंगे। तो यहां पर हम स्विंग ट्रेडिंग करेंगे यूजिंग वीकली जो मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है। RSI, जैसे मैंने कहा कि आज के momentum trading का शीर्षक ही है कि Price Action और RSI को मिलाकर हमें कैसे ट्रेड करना है। तो ये दो स्ट्रैटेजी या ये दो टूल्स को मिलाएंगे, मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस का सहारा लेंगे और हम देखेंगे कि किस तरह से हम स्विंग ट्रेडिंग या momentum trading कर सकते हैं। तो हमें क्या इस स्ट्रैटेजी में हमें क्या एम्प्लॉय करना है, जैसे मैंने आपको कहा कि हम ज्यादातर बात करेंगे वीकली और डेली टाइम फ्रेम की, राइट। अब आपको अगर छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेड करना है तो आपको क्या करना होगा, छोटे टाइम फ्रेम पे जाकर आप इस स्ट्रैटेजी को टेस्ट कर लीजिए कि कैसा कर रहा है कैसा नहीं कर रहा है, क्योंकि जनरली हम छोटे टाइम फ्रेम पे ट्रेड नहीं करते, तो इसीलिए हम ज़्यादातर छोटे टाइम फ्रेम पे दिमाग नहीं लगाते। हमारा जो मेन फोकस होता है वो वीकली और डेली टाइम फ्रेम ही होता है। तो अभी वीकली टाइम फ्रेम पे हमें क्या देखना है, ये सब कुछ चीजें हैं जो हमें वीकली टाइम फ्रेम पे देखनी है। हम ट्रेंड का एनालिसिस करेंगे। ट्रेंड की एनालिसिस कैसे करेंगे वीकली टाइम फ्रेम पे? हमें देखना है कि वीकली टाइम फ्रेम पे प्राइस जो है वो 40 वीक मूविंग एवरेज के ऊपर हो। ईएमए, एसएमए कुछ भी आप यूज करते हो, 40 वीक मूविंग एवरेज के ऊपर हो तो जनरली हम प्राइस को अप ट्रेंड मानते हैं, राइट। और अगर प्राइस 40 वीक ईएमए के नीचे है तो जनरली हम प्राइस को वीक मानते हैं, डाउन ट्रेंडिंग मांगते हैं, राइट।
RSI को हमें देखना है कि क्या RSI बॉटमिंग सिग्नल्स बना रहा है, क्या RSI कोई स्ट्रेंथ का सिग्नल दे रहा है। तो RSI हमें वीकली टाइम फ्रेम पे सबसे पहले ट्रेंड analysis करनी है, फिर RSI देखना है, Momentum analysis हो गई, ट्रेंड की एनालिसिस हो गई, Momentum की एनालिसिस हो गई। अगर RSI कोई स्ट्रेंथ सिग्नल दिखा रहा है, RSI कोई बॉटमिंग साइन दिखा रहा है, तो हमें तैयार होना है लॉन्ग करने के लिए, राइट। और साथ ही साथ हमें कैंडल स्टिक्स को यानी कि Price Action को देखना है, वॉल्यूम को देखना है, इन दोनों चीजों को मिलाकर देखना है कि क्या यहां पर कोई स्ट्रॉन्ग प्राइस के फुटस्टेप्स है, क्या यहां पर कोई स्ट्रॉन्ग पार्टिसिपेशन के फुटस्टेप्स हैं। तो अगर हमें ये तीन चीज मिल जाती है, इन सिंक मिल जाती है, तीनों चीज एक जगह मिल जाती है, हमें अप ट्रेंड में प्राइस मिल जाता है, हमें Momentum भी स्ट्रॉन्ग मिल जाता है और हमें स्ट्रॉन्ग पार्टिसिपेशन का कंफर्मेशन भी मिल जाता है। ये तीनों चीज अगर हमें मिल जाती है तो हम फिर अपना टाइम फ्रेम स्विच करते हैं और हम फिर अपनी Trading Strategy बनाते हैं। तो वहां पर भी छोटे टाइम फ्रेम पे भी जाकर Trading Strategy बनानी होती है, कैसे बनानी होती है हम देखते हैं। तो सबसे पहले ये हमारा वीकली चार्ट का सेटअप है। देखिए इस तरह से हमें वीकली चार्ट सेटअप कर लेना है। हमारे हमने कैंडल स्टिक यहाँ पर सेटअप कर रखी है, 40 वीक का ईएमए सेटअप कर रखा है, ये RSI हम लोगों ने सेटअप कर रखा है। ये वीकली RSI है, ऑफकोर्स वीकली चार्ट है तो वीकली RSI आएगा और ऑफकोर्स हमें वॉल्यूम की जरूरत होगी देखने के लिए कि यहाँ पर क्या पार्टिसिपेशन है, क्या यहाँ पर स्मार्ट मनी के फुटप्रिंट्स हैं कि नहीं है। तो ये हमारा वीकली चार्ट का इस तरह से सेटअप करना है। तो वीकली चार्ट आपको इस तरह से करेगा। अब जब हमें वो सब चीजें वीकली चार्ट में मिल जाती हैं, राइट, अगर हमें हम वीकली चार्ट पे जो चीज ढूंढ रहे थे, अप ट्रेंड ढूंढ रहे थे, RSI का सपोर्ट ढूंढ रहे थे, Price Action का पार्टिसिपेशन ढूंढ रहे थे, वो सब हमें अगर मिल जाती है तो नेक्स्ट हम डेली टाइम फ्रेम पे अपने आ, अपने चार्ट को स्विच करते हैं। तो वीकली टाइम फ्रेम पे हमें ट्रेड नहीं करना है, वीकली टाइम फ्रेम पे हमें एनालिसिस करनी है, डेली टाइम फ्रेम पर आकर हमें ट्रेड पंच करना है। तो यहां पर हम प्राइस पैटर्न फॉर्मेशन देखेंगे। अब प्राइस पैटर्न क्या होता है फ्रेंड्स, अलग अलग प्राइस पैटर्न होते हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा ट्रायंगल होता है, राइट, हाँ, हेड एंड शोल्डर होता है, डबल जिसे हम डबल टॉप या डबल बॉटम कहते हैं वो होता है, बहुत सारे Price Action होते हैं, राइट, रेक्टेंगल पैटर्न होता है। तो आपको यहां पर Price Action फॉर्मेशन देखना है, आपको प्राइस पैटर्न फॉर्मेशन देखना है, राइट, सपोर्ट रेजिस्टेंस देखना है, ट्रेंड लाइन लगा सकते हैं। बेसिकली यहां पर डेली चार्ट पे आपको प्राइस पैटर्न देखना है कि क्या कोई प्राइस पैटर्न बन रहा है। अगर प्राइस पैटर्न बन रहा है तो हमें ट्रेड लेने के लिए रेडी, बिना प्राइस पैटर्न के, बिना वैल्यू एरिया के। देखिए ये प्राइस पैटर्न जितने भी होते हैं ना, ये सब क्या करते हैं, ये सब वैल्यू एरिया क्रिएट करते हैं, वैल्यू एरिया क्रिएट करते हैं। अब थोड़ा सा अगर हम एडवांस में जाए तो टाइम वैल्यू और प्राइस तीन चीजें होती है। टाइम, मार्केट, स्टॉक का या कोई भी कमोडिटी का टाइम वैल्यू होता है, इसमें इंट्रिंसिक वैल्यू होता है, और तीसरा चीज होता है इसका प्राइस, कॉस्ट। तो ये तीन चीजें होती है। तो जनरली जब प्राइस कंसोलिडेट करती है तो वो वैल्यू एरिया क्रिएट करती है। तो वैल्यू एरिया जब क्रिएशन होता है तो उसी समय ट्रेड होता है। वैल्यू एरिया क्रिएशन के आसपास ही ट्रेड होता है। जब प्राइस जो है वो वैल्यू एरिया से बहुत दूर होती है तो हमें टाइम, हमें वेट करना होता है कि ये वैल्यू एरिया क्रिएट करे। तो जब कोई वैल्यू एरिया नहीं है, जब प्राइस जो है बहुत एक्सटेंडेड है अपने वैल्यू से, तो जनरली वो प्राइस जो है वो वापस एक वैल्यू एरिया क्रिएट करेगी, वो कूल ऑफ होगी, वो ज़्यादा देर तक अपने रियल वैल्यू से एक्सटेंड नहीं हो सकती। तो हमें वेट करना होता है वैल्यू एरिया का। और ये जो वैल्यू एरिया होता है वही प्राइस पैटर्न होते हैं, वो प्राइस पैटर्न होते हैं, हेड एंड शोल्डर या ट्रायंगल रेक्टेंगल। तो ये, ये जो भी प्राइस पैटर्न होते हैं they denote a value area. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए Price Action के बारे में हम बहुत किताबें पढ़ते हैं, Price Action के बारे में हमने बहुत सारी वीडियोस देख रखी है, बहुत लोग, लोगों ने हमें Price Action के बारे में समझाया है, लेकिन असल में जो अंदर की बात होती है ना, जो पेट की बात होती है, वो होती है कि वैल्यू एरिया क्रिएशन होता है। इसमें बहुत एक गहरा कंसेप्ट है जिसे हम टाइम वैल्यू प्राइस कंसेप्ट बोलते हैं। अगर आप ये टाइम वैल्यू प्राइस कंसेप्ट को ठीक तरह से समझ जाओ तो आपको ये प्राइस पैटर्न को ट्रेड करने में बहुत बहुत कन्विक्शन आएगा और बहुत बहुत मजा भी आएगा। तो अब हम आए, पहला होता है कि डेली चार्ट पे हमें क्या देखना है। डेली चार्ट पे हमें प्राइस पैटर्न देखना है। प्राइस पैटर्न मिल गया तो उसके बाद हमको RSI की एनालिसिस करनी है। भाई प्राइस पैटर्न मिलना का मतलब कि यहां पर वैल्यू बन रहा है, वैल्यू में momentum भी होना चाहिए। भाई बिना momentum के काम कैसे होगा, तो momentum का सपोर्ट भी चाहिए। और साथ ही साथ हमें इस वैल्यू एरिया से ब्रेकआउट या इस वैल्यू एरिया का रीटेस्ट, भाई ब्रेकआउट और रीटेस्ट ट्रेडिंग सिचुएशन जो होती है वो हमें देखना है। तो कैसे करना है मैं आपको सब बताऊंगा, लेकिन सीधे स्ट्रैटेजी पे कूदने से पहले बहुत जरूरी होता है कि आप उस स्ट्रैटेजी की इंटीग्रेसीज को समझे, आप उस स्ट्रैटेजी की डेप्थ को समझे कि क्यों हम बात कर रहे हैं यहां पर RSI का होना जरूरी है या यहां पर ब्रेकआउट रीटेस्ट होना जरूरी है, या यहां पर वैल्यू फॉर्मेशन होना जरूरी है, ये समझना बहुत जरूरी होता है। तो आइए एक एक करके जो अभी तक हम लोग ने समझा है उसको हम चार्ट्स पे देखते हैं। तो लॉन्ग ट्रेड कैसे लेंगे, पहले हम लॉन्ग ट्रेड्स की बात करते हैं कि how we will take long trades. तो ये स्ट्रैटेजी को अपना कर हम लॉन्ग ट्रेड कैसे लेंगे। तो यहां पर देखिए, तो ये वीकली चार्ट है, राइट। तो वीकली चार्ट में हमें क्या चीजें डिटरमाइन करनी है, क्या चीजें देखनी है, हम पहले वो समझने की कोशिश करते हैं। तो पहले वीकली चार्ट, ये चार्ट जैसे खुलता है, हम इस चार्ट पे क्या देखते हैं कि एक डॉमिनेंट डाउन ट्रेंड था। देखिए लोअर लोज लोअर लोज बनते जा रहे थे, तो एक डोमिनेंट डाउन ट्रेंड था और ये जो डाउन ट्रेंड है ये इस एरिया पे खत्म हो गया। भाई higher high higher lows higher highs higher lows बनने शुरू हो गए। तो यहां पर जो है वो ट्रेंड चेंज हो गया, हम लोगों को यहां पर एक ट्रेंड चेंज मिला। तो dominant down trend has halted. तो सबसे पहला हम लोगों ने देखा इस चार्ट पे कि भाई डोमिनेंट डाउन ट्रेंड था जो हॉल्ट हो गया। उसके बाद प्राइस जो है ऊपर मुड़ी, ऊपर चली, स्ट्रॉन्ग मूवमेंट प्राइस में आया, राइट। और उसके बाद प्राइस ने बेस क्रिएट किया, राइट। ये जो प्राइस है अब वो बेस क्रिएट कर रही है, थोड़ा सा रुक रही है, थोड़ा सा आराम कर रही है। इस मूवमेंट के बाद, इस स्ट्रॉन्ग मूवमेंट के बाद प्राइस जो है वो बेस क्रिएट कर रही है। अब ये क्या होता है, ये base actually this base is called, यही होता है वैल्यू एरिया। अभी आप देखो, थोड़ा सा बात करते हैं, सबसे ज्यादा एडवांटेज ट्रेडिंग की आपको कहां मिलेगी, किस जगह पर आपको ट्रेडिंग की एडवांटेज मिलेगी सबसे ज्यादा। ये ऑनगोइंग ट्रेंड में आप ट्रेड करोगे तो यहां पर कोई वैल्यू एरिया क्रिएशन नहीं हो रहा है, यहां पर प्राइस जो है एक तरफा चल रहा है। लेकिन यहां पर प्राइस जो थम गया है, now it is waiting, it is waiting for a move. तो ये है वैल्यू एरिया क्रिएशन। यहां पर बेस बनाया तो हम लोगों ने देखा प्राइस ने बेस बना दिया। दूसरा, प्राइस जो है अपने 40 वीक मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ले रही है और साथ ही साथ आप देखो Price Action का भी यहां पर सपोर्ट बन रहा है, मल्टीपल सपोर्ट जोन है, राइट। तो यहां पर Price Action का भी बन रहा है। और साथ ही साथ आप वॉल्यूम प्रोफाइल को भी देखो, यहां पर स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम सिग्नेचर्स भी आपको मिल रहे हैं। इसकी बात हम इन डेप्थ में थोड़ी देर बात करेंगे। तो ये जो बेस है ये बेसिकली हमें बता रहा है, ये जो एरिया है ये हमें बेसिकली बता रहा है कि this is a area where prices are getting ready to move. अभी तक मूव नहीं हुई है, लेकिन हाँ वीकली एनालिसिस जब हम कर रहे हैं तो हमें यहां पर ये क्लू मिल रहा है कि प्राइस यहां से ऊपर की तरफ मूव हो जाती है, हो सकती है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, इसको हम अपने वॉच लिस्ट में डाल देंगे। आउटराइट ट्रेड नहीं करना है इसको, इसको हम वॉच लिस्ट में डाल देंगे। तो ये हमारी वीकली एनालिसिस हो गई। तो वीकली एनालिसिस में हम ये करते हैं। अब इस हफ्ते हमने इसको वॉच लिस्ट पर डाल दिया। अब हमने देखा कि बहुत स्ट्रॉन्ग मूवमेंट हुआ और यहां पर ये जो ट्रेंड लाइन थी, ये ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हो गई, नंबर वन।
प्राइस पे भी ट्रेंड लाइन ब्रेक हो गई। और जैसे मैंने कहा कि हमें RSI का analysis करना है वीकली चार्ट पे, तो यहाँ पर आप देखो RSI भी जो है वो 50 के ऊपर जाती है, RSI भी जो है वो 50 के ऊपर गई और RSI ने भी अपना एक ट्रेंड लाइन तोड़ दिया। ओके, तो अब हमें प्राइस पे और momentum पे दोनों पे कंफर्मेशन मिल गया कि ट्रेंड स्ट्रांग है। तो क्या अब आप डायरेक्टली यहाँ पर ट्रेड करने कूदोगे? जो सुनो नहीं, मल्टीपल टाइम फ्रेम analysis. अभी हमारा ट्रेडिंग के लिए ये स्टॉक हमारा रेडी हो गया है। अब हमें इसे रोज मॉनिटर करना है, जब भी अपॉर्चुनिटी देगा तब हम ट्रेड करेंगे। तो अब हम इसको ट्रेड करने के लिए डेली चार्ट पे जाएँगे और डेली चार्ट पे हम इसकी analysis करेंगे। लेकिन आ, डेली चार्ट पे जब हम analysis कर रहे हैं, डेली चार्ट पे जब हम इस प्राइस को देख रहे हैं, तो इसमें हमें दो तीन चीजें दिक्कत वाली दिख रही है। क्या दिक्कत वाली चीजें दिख रही है, आइए देखते हैं। अब यहां पर देखिए आप, यहां पर दो तीन चीजें दिक्कत वाली। अगर आप सीधा वीकली बेसिस पे analysis, वीकली चार्ट पे हम लोगों ने देख लिया भैया ये स्ट्रांग है, राइट, लेकिन अब ये ट्रेडेबल है कि नहीं है वीकली चार्ट analysis के लिए, डेली चार्ट ट्रेडिंग के लिए। अब ये ट्रेडेबल है कि नहीं है इसको हम डेली चार्ट पे देखेंगे। यहां पर हम देखेंगे नंबर वन, यहां पर RSI जो है फ्रेंड्स, यहां पर देखिए 80 के आसपास है। ये प्राइस RSI 80 के आसपास है। RSI 80 का आसपास मतलब ओवरबॉट होता है। अच्छा, ओवरबॉट का मतलब वीकनेस नहीं होता है, ओवरबॉट का मतलब होता है there is a room for correction और there is a room for creation. ध्यान से सुनिएगा इससे, room for creation of a value area, ठीक है। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है भाई मेरे, इसको समझो। एक वैल्यू एरिया का क्रिएशन का रूम है। RSI ओवरबॉट होने का मतलब, हमें RSI ओवरबॉट जब है उस समय ट्रेड नहीं मारना होता है, हमें वेट करना होता है, राइट। तो अब दो तीन चीजें हम देख लिए। हमने देख लिया कि यहां पर बेस से ब्रेकआउट हुआ, अब हम आइदर वेट करेंगे पुल बैक का या एक वैल्यू एरिया क्रिएशन का, और उसके बाद हम ट्रेड लेंगे, राइट। तो अब ये जो है डेली चार्ट पे आपके वॉच लिस्ट पे हमेशा रहना चाहिए, डेली चार्ट पे वॉच लिस्ट पे हमेशा रहना चाहिए। अब हमें क्या वेट करना है, जैसे मैंने कहा कि अब हम या तो वेट करेंगे यहाँ पुल बैक हो तो हम ट्रेड ले, पुल बैक पे ट्रेड ले, या ये यहाँ पर पुल बैक होकर कुछ पैटर्न बनाए तो उस पे हम ट्रेड लें। क्योंकि 80 पे अगर RSI है, डेली 80 पे अगर RSI है तो यहाँ पर ये ट्रेड लेना समझदारी नहीं है, क्योंकि there is a high chance कि या तो ये साइडवेज जाएगा या ये करेक्ट करेगा। तो भले ये वीक नहीं हो, लेकिन हम अपना पैसा इस पर क्यों जाम करके रखे, राइट। तो हम जब तक कुछ और चीज ट्रेड करेंगे जहां पर हमें ट्रेडिंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, तो we will just wait, right. Waiting, RSI 80 के ऊपर मतलब वेट। अब आप यहां पर देखो और इस चीज को बहुत समझो ठीक से, यहां पर मैक्सिमम लोग चूक खाते हैं, मैक्सिमम लोगों को यहां पर दिक्कत होती है। दो चीजें हम लोगों को यहां पर चाहिए थी, वो हम लोगों को दोनों चीजें मिल गई। नंबर वन, RSI रिलैक्स हो गया है, राइट, RSI रिलैक्स हो गया, 80 के लेवल में था, अभी ये वापस आके 40 के लेवल के आसपास आ गया है। प्राइस जो है वो अपने बेस को रीटेस्ट भी कर रही है, वो अपने सपोर्ट जोन को, भाई ये एक रेजिस्टेंस जोन था पहले, राइट, प्राइस इस रेजिस्टेंस जोन को तोड़ती है और ये प्राइस यहां पर अब एक सपोर्ट जोन बन गई है, है ना, अब ये सपोर्ट जोन बन गई है, यहां पर इसको रीटेस्ट कर रहा है। आप क्या यहां एंटर करोगे? Will you enter here? Big question, बड़ा सवाल, क्या आप यहां एंटर करोगे? भाई वीकली चार्ट पे हमने एनालिसिस कर ली, weekly chart is very strong, वहां पर प्राइस अच्छा है, मोमेंटम अच्छा है, everything is good. Daily chart पे हम वेट कर रहे थे कि भाई प्राइस जो है वापस, क्योंकि ब्रेकआउट पे हम ट्रेड नहीं ले पा रहे थे क्योंकि हम लेट हो गए थे, RSI ओवरबॉट था। अब तो भाई सब कुछ सेट है, यहां पर रिटेस्ट भी कर रहा है, यहां पर RSI भी सही है, तो आप यहां क्या ट्रेड लोगे? यहां पर ट्रेड लोगे? क्या चीज यहां मिसिंग है? याद करिए दो हफ्ते पहले वाला एपिसोड जहां पर हमने आपको बेयर अटैक, बेयर अटैक वाला एपिसोड अगर आपने नहीं देखा जाके देखिए, बहुत सही एपिसोड है और उससे आपको बहुत बहुत, अ, एनलाइटमेंट मिलेगी। यहां पर it is giving us an evidence कि प्राइस जो है सपोर्ट के पास आ गई, सपोर्ट के पास आ गई and there is a chance कि ये सपोर्ट यहां पर होल्ड करे। एविडेंस है ये। क्या ये कंफर्मेशन है कि यहां पर ये, अ, इस जगह पर प्राइस ने सपोर्ट की इज्जत करी है? क्या ये कंफर्मेशन है कि ये सपोर्ट काम कर गया है? भाई कल को ऐसा भी तो हो सकता है। अभी एट दिस लेवल हम लोगों के पास कोई कंफर्मेशन नहीं है, हम लोगों के पास सिर्फ एक एविडेंस है जो हम लोगों को बता रहा है कि प्राइस जो है प्रायर सपोर्ट एरिया पे आ गई है, ब्रेकआउट को वापस रिटेस्ट कर रही है। यहां से प्राइस नीचे भी जा सकती है, यहां से प्राइस ऊपर भी जा सकती है। हमें यहां वेट करना है कंफर्मेशन का। कंफर्मेशन क्या होगा? प्राइस पैटर्न। हम यहां पर देखेंगे किसी तरह का प्राइस पैटर्न बन रहा है, हम यहां पर देखेंगे कोई ट्रेंड लाइन ब्रेक मिल रहा है, हम यहां पर देखेंगे क्या कोई मूविंग एवरेज से हमें कुछ सिग्नल मिल रहा है। हमें यहां पर कंफर्मेशन चाहिए। कंफर्मेशन आप Price Action, जैसे मैंने कहा कि Price Action वगैरह कुछ भी आप जो इस्तेमाल करना चाहते हो वो इस्तेमाल करेंगे, लेकिन it is very very important कि यहां पर जस्ट प्राइसेस अप्रोचिंग सपोर्ट आपको कभी भी कोई भी तरह का कंफर्मेशन नहीं देता कि यहां से प्राइस ऊपर की तरफ जाएगी।
वो बस एक एविडेंस है कि प्राइस सपोर्ट के पास आ गई है and there is a chance of price moving ahead, क्योंकि ऑलरेडी ट्रेंड जो है वो अप ट्रेंड है और देयर इज अ चांस कि ये अप ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा, लेकिन हमें कंफर्मेशन चाहिए। ऑलवेज वेट फॉर कंफर्मेशन। अब यहां पर देखिए, उसी समय हम लोगों ने क्या किया, हमने वेट किया, हमने क्या किया, हमने वेट किया कंफर्मेशन का। यहां पर प्राइस जो है सपोर्ट पे आई, प्राइस ऊपर गई और यहां पर एक स्विंग बनाती है प्राइस। अब यहां पर देखिए फ्रेंड्स, प्राइस ने क्या किया, एक प्राइस पैटर्न बनाया, ट्रायंगल बनाया, बनाया कि नहीं, प्राइस ने एक ट्रायंगल बनाया, या आप इसको बोलो कि प्राइस ने एक कप एंड हैंडल बनाया, व्हाटएवर जो आप बोलना चाहो बनाओ। तो यहां पर हम लोगों को क्या मिल गया, यहां पर हमें वैल्यू एरिया मिली। अब जब वैल्यू एरिया मिलता है, है ना, जब वैल्यू एरिया मिलता है, जब प्राइस पैटर्न मिलते हैं, तो प्राइस पैटर्न को ट्रेड करने की टेक्निक्स हम जानते हैं, ब्रेकआउट पे ट्रेड करना है, कहां स्टॉप लॉस लगाना है, हमें सब पता है, राइट। तो हम क्या करेंगे, यहां पर, यहां पर अपनी एंट्री होगी और यहां पर अपना एसएल लगेगा। ओके, अब आप एक और चीज मुझसे पूछ सकते हो कि हमने एंट्री यहां पर क्यों नहीं करी, यहां पर भी तो हमें कंफर्मेशन मिल गया था, है ना, यहां पर हमने एंट्री क्यों नहीं करी। भाई यहां पर कोई प्राइस पैटर्न नहीं बन रहा था, यहां पर अभी तक कोई वैल्यू एरिया का क्रिएशन नहीं हो रहा था। हमें ब्रेकआउट के बाद कंसोलिडेशन चाहिए, हमें ब्रेकआउट के बाद यहां पर एक वैल्यू एरिया चाहिए, हमें यहां पर ब्रेकआउट के बाद एक, अ, एक साइन चाहिए, सिग्नल चाहिए कि यहां पर प्राइस जो है एक वैल्यू एरिया क्रिएट करके ब्रेकआउट हो रही है। यहां पर हम लोगों को वो मिला। जब तक हम लोगों को इस तरह की सिग्नल नहीं मिलेंगी, जब तक हम लोगों को प्राइस खुद नहीं बताएगी कि प्राइस यहां से ऊपर की तरफ मूव होने को तैयार है, हम तक हम नहीं लेंगे। और दूसरा एक और इंपॉर्टेंट चीज होता है risk reward ratio, right. Risk reward ratio को आप कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। अगर यहां से प्राइस, आप, आप हमको बोलोगे, आप अक्सर आप ये भी बोल सकते हो और बहुत ही वैलिड आर्गुमेंट है जो कि हमारे मेंटीज बहुत बार हमारे साथ करते हैं कि सर अगर ये वैल्यू एरिया बनाया ही नहीं और यहां से ऊपर चले, चला जाता जाए तो क्या होगा, छोड़ दो, छोड़ दो, दूसरे स्टॉक्स पे कॉन्सेंट्रेट करो, भाई ये निकल गया। लेकिन ये चीज आप समझ के रखो कि आपने अपने रूल्स को फ्लाउट नहीं किया, आपने अपने रूल्स को तोड़ा नहीं, आपने अपने रूल्स को फॉलो किया। रूल्स फॉलो अगर आप सही तरीके से करना शुरू कर दो, आप एक सेट ऑफ रूल्स बनाओ, उसको बैक टेस्ट करो और उसके बाद उसको सही तरीके से फॉलो करना शुरू कर दो, ट्रेडिंग आपकी अपने आप सुधरने लग जाएगी।
कोई प्रोग्राम ज्वाइन करने की जरूरत नहीं, ना Bharat Jhunjhunwala का प्रोग्राम ज्वाइन करना है, ना किसी का भी प्रोग्राम ज्वाइन करना, नहीं। अगर आप एक सेट ऑफ रूल्स डिफाइन कर सकते हो, उसको प्रॉपरली बैक टेस्ट कर सकते हो और फिर उसको धीरे धीरे फॉरवर्ड टेस्ट कर सकते हो, तो आपकी कन्विक्शन अपने आप बिल्डअप हो जाएगी। समय जरूर लगेगा, लेकिन yes, this is only the method. हमने वो कर रखा है, इसीलिए हमारे पास वो एडवांटेज ऑलरेडी है। ये चीज का आपको ध्यान रखना है, राइट। तो रूल्स अगर आपको बोले कि छोड़ दो तो छोड़ दो। यहां पर देखिए, यहां से ब्रेकआउट हम लोगों को मिला, छोटा सा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो ऊपर, और देखिए सेम पैटर्न, सेम पैटर्न जो है थोड़ी देर के बाद वापस रिपीट हुआ, राइट, वापस रिपीट हुआ, ये यहां पर सेम पैटर्न रिपीट हुआ। भाई हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ का मतलब यही होता है कि पैटर्न जो होते हैं ना वो रिपीट होते हैं। किताब में history repeats itself, history repeats itself सबको ही बोलते हैं Technical Analysis, history repeats itself. अरे हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ का मतलब क्या होता है भाई? हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ का मतलब होता है कि सेम पैटर्न बार बार चार्ट्स पे आपको बनते दिखेंगे, उस पैटर्न्स में सेम टाइप ऑफ रिजल्ट्स निकलेंगे, आपको वो पैटर्न पहचानने हैं, उस पर रिस्क मैनेजमेंट लगाना है, एंट्री करनी है, स्टॉप लॉस लगानी है, प्रॉफिट ट्रेल करनी है। मार्केट आपको बोले ट्रेड करो तो करो, मार्केट बोले चुप बैठो तो चुप बैठो। मार्केट ब्रेथ एनालिसिस होती है। So this is what is history repeats itself, okay. तो ये पैटर्न आपको यहां पर भी मिला ट्रेड करने के लिए, और ये सेम पैटर्न आपको यहां पर मिला, ऑलमोस्ट आइडेंटिकल पैटर्न है, तो आप यहां पर भी ट्रेड कर सकते हो, यहां पर भी ट्रेड कर सकते हो। नाउ यहां पर देखिए कि क्या चीज हम लोगों को सबसे ज्यादा, हम लोगों ने इतना डिस्कशन किया इस ट्रेड के बारे में, छोटे टाइम फ्रेम पे, बड़े टाइम फ्रेम पे जाके हमें ध्यान रखना है कि the big picture, power of big picture, बड़ा जो पिक्चर होता है, जो वीकली चार्ट पे जो होता है, वो वीकली चार्ट पे एक्चुअली हो क्या रहा था। देखिए जो हम लोगों ने पहले बात करी थी, जो हम लोगों ने पहले स्लाइड में बात करी थी, जो हम लोगों ने आपको बोला था कि वीकली चार्ट पे क्या-क्या देखना है, वो सब चीजें हमें यहां मिल रही थी, जो हमें एक कॉन्फिडेंस दे रही थी कि this trade can be a strong trade, क्योंकि वीकली चार्ट्स पे there were many many sign, many many signals which were telling us कि ये ट्रेड अच्छा बन सकता है। क्या देखिए, लुक एट, जैसे मैं बोलता हूं इंस्टीट्यूशनल प्रेजेंस, ये देखना बहुत जरूरी है। ये करेक्शन के समय अगर आप देखो वॉल्यूम पूरी ड्राई थी, कोई भी ग्रीन कैंडल बन रही थी आप उसके साथ वॉल्यूम्स देखो, कोई भी ग्रीन कैंडल्स बन रही थी, हर एक बार there were, there were, there were, there were evidence of strong buying. और आप यहां पर देखो कोई भी रेड कैंडल्स पे आप देखो कोई भी वॉल्यूम्स उतनी अच्छी नहीं है। There were evidence of strong buying. मैंने कहा कि Price Action का पार्टिसिपेशन, पार्टिसिपेशन का एविडेंस ये है, सपोर्ट को होल्ड करके रखा है, ये, ये एक एविडेंस। दूसरा एविडेंस क्या है, सपोर्ट को होल्ड करके रखी है। प्राइस जो है वो सपोर्ट, अगर वीक होना होता, अगर वीक होना होता तो प्राइस जो है वो सपोर्ट को छोड़ देती, वो सपोर्ट को तोड़ देती, राइट। यहां पर क्या प्राइस आपको सपोर्ट को तोड़ते हुए दिखाई देती, यहां पर शेकआउट हुआ, चेकआउट का मतलब हंड्रेड परसेंट यहां पर स्मार्ट मनी बैठा हुआ है, राइट। तो क्या सपोर्ट को तोड़ रही है? नहीं तोड़ रही है। So power of big picture, big picture को हमेशा अपने प्रीव्यू में अगर आप रखोगे कि एक टाइम फ्रेम ऊपर क्या कर रही है मार्केट, अगर आप ये हमेशा अपने जानकारी में रखते हो, आपके जहन में, आपके ध्यान में रहता है, तो आपकी ट्रेडिंग बहुत हद तक सुलझती है, बहुत हद तक अच्छी होती है। इस चीज का ध्यान रखिएगा। ओके, आइए अब नेक्स्ट इसका शॉर्ट ट्रेड देखते हैं कि किस तरह से हम सेम फंडे पे शॉर्ट ट्रेड लेंगे। How can we take short trades. तो शॉर्ट ट्रेड के लिए भी सेम चीजें देखने, पहले हम बड़े टाइम फ्रेम पे जाके एनालिसिस करेंगे कि प्राइस क्या कर रही है, momentum क्या कर रही है, वॉल्यूम्स क्या कर रही है, प्राइस का स्ट्रक्चर क्या कर रहा है। बड़े टाइम फ्रेम पे जाकर हमें सिर्फ एनालिसिस करनी है। तो हम देख रहे हैं कि बहुत अच्छा, बहुत सही अप ट्रेंड चल रहा था। ये जो है 40 वीक का मूविंग एवरेज है, इसके ऊपर प्राइस चल रहा था, राइट। प्राइस सपोर्ट बनाते बनाते चल रही थी। फिर यहां पर एक बड़ा स्ट्रॉन्ग सेलिंग आती है, ये स्ट्रॉन्ग सेलिंग आती है तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो था वो टूट जाता है और यहां पर ये Price Action जो है वो अपने 40 वीक मूविंग एवरेज के नीचे आ जाती है, राइट। फिर प्राइस नीचे जाती है, अब स्ट्रॉन्ग पुल बैक दे रही है। अब ये पुल बैक पे देखो, यहां पर जो एग्जिस्टिंग सपोर्ट था वो अब रेजिस्टेंस बन चुका है और साथ ही साथ ये 40 वीक का मूविंग एवरेज है वो भी रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो अब इस चार्ट से हम लोगों को क्या चाहिए था? इस चार्ट से हम लोगों को यह चाहिए था कि at the current moment price क्या कर रही है। पहले क्या कर रही थी, अप ट्रेंड में थी, प्राइस ने ब्रेक किया, पुल बैक मिला, प्राइस रेजिस्टेंस के पास आ गई। RSI देखिए 50 से रेजिस्टेंस खा रही है, 50 से मुड़ के नीचे जा रही है, 50 से मुड़ के नीचे जा रही है। यहां पर वॉल्यूम्स देखिए, सेलिंग कैंडल्स की आप वॉल्यूम्स देखिए, आपको समझ में आएगा कि जो वॉल्यूम्स पे जो पार्टिसिपेशन है, सेलिंग में जो पार्टिसिपेशन है वो बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन है। तो इस वीकली टाइम फ्रेम की एनालिसिस हम लोगों ने की कि प्राइस अभी रेजिस्टेंस के पास है, there has been serious selling, और अब हमें इसको क्या करना है, इसको हमें वॉच लिस्ट पे रखना है शॉर्ट के लिए, वॉच लिस्ट पे रखना है शॉर्ट के लिए। अब हम डेली टाइम फ्रेम पे आएंगे और डेली टाइम फ्रेम पे हम दो तीन चीजें यहां पर हम लोगों को देखने को मिल रही है। डेली टाइम फ्रेम पे क्या क्या देखने को मिल रही है, आइए। तो वीकली टाइम फ्रेम पे हमें यह पता चल गया कि प्राइस कमजोर है और यहां पर वीकली टाइम फ्रेम पे फर्दर देखिए एक हफ्ते बाद और क्या हुआ। एक हफ्ते बाद ये जो RSI पे जो हम लोगों ने ट्रेंड लाइन बनाई थी, RSI पे ट्रेंड लाइन बनाई थी, वो ट्रेंड लाइन को भी प्राइस जो है वो ब्रीच करती है। तो 50 के 50 के लेवल पे रेजिस्टेंस भी खा रही है और 50 के लेवल पे जो RSI पे ट्रेंड लाइन बनी हुई थी उसको भी ब्रीच कर देते हैं। और उसके बाद यहां पर भी आप देखो, अब जो यहां पर जो है प्राइस ने आपको स्ट्रॉन्ग कंफर्मेशन भी दे दिया कि भाई इस वीक में भी सेलिंग आ गई है और काफी प्राइस जो है इस वीक भी कोशिश करके भी रेजिस्टेंस को नहीं तोड़ पा रही है। और एक और मज़ेदार चीज़ मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, जो कि जनरली मैं नहीं डिस्कस करता कभी भी यूट्यूब या फ्री प्लेटफॉर्म पे मैं डिस्कस नहीं करता। ये देखिए क्या हुआ है, ध्यान से समझिएगा, बड़ी मस्त चीज़ है। ये इसकी क्लोजिंग देखिए और इसकी ओपनिंग देखिए, राइट। इसकी ओपनिंग और इसकी क्लोजिंग के बीच में डिफरेंस है, इसे प्रो गैप बोलते हैं। यहां पर प्रो गैप है, सेलिंग वाली स्ट्रॉन्ग प्रो गैप है यहां पर। और ये प्रो गैप जो होता है एक तरह से अच्छा इंडिकेशन होता है कि अंदर अंदर ही अंदर कुछ झोल कुछ घोल चल रहा है। ये सब मिलने के बाद हम डेली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट करेंगे और डेली टाइम फ्रेम पे हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए वैल्यू एरिया। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए प्राइस पैटर्न की फॉर्मेशन। तो यहां पर डेली टाइम फ्रेम पे हमें वैल्यू एरिया मिल रहा है, हमें हेड एंड शोल्डर मिल रहा है, हमें डिसेंडिंग ट्रायंगल मिल रहा है, जो भी आप बोलिए हमें रेजिस्टेंस पे यहां पर चीजें मिलना शुरू हो गई जो हम ढूंढ रहे थे। ब्रेकडाउन होते ही हम एंट्री करते हैं, ये हमारा स्टॉप लॉस होता है यहां पर, ये हमारा स्टॉप लॉस होता है, एंट्री हमें मिलती है और RSI वगैरह सब सही है। उसके बाद यहां पर देखिए हमें अच्छा मूव जो है, एक शार्प मूव जो है डाउन साइड मिलता है। तो यहां पर भी हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने हायर टाइम फ्रेम का इस्तेमाल किया ये एनालिसिस करने के लिए कि प्राइस कर क्या रही है, प्राइस का ट्रेंड क्या है, प्राइस का मोमेंटम क्या है, और हम लोगों ने लोअर टाइम फ्रेम का इस्तेमाल किया अपनी एंट्री को फाइन ट्यून करने के लिए, हमने अपने एंट्री को मुकम्मल करने के लिए लोअर टाइम फ्रेम का इस्तेमाल किया। तो ये हमारी पहली स्ट्रेटेजी थी जहां पर हम मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस इस्तेमाल कर रहे थे RSI और Price Action के साथ। अब हम आपके साथ अपनी दूसरी स्ट्रेटेजी को डिस्कस करते हैं और ये भी बहुत मस्त स्ट्रेटेजी है, इसको भी आप ध्यान रखिए और अच्छी स्ट्रेटेजी है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये प्रेजेंटेशन चाहिए तो आपसे मैं थोड़ी सी मुशक्कत, थोड़ी सी मेहनत कराऊंगा। वो आपको ये करना है कि आपको ये वीडियो शेयर करना है। शेयर कहाँ करना है भाई? आप बहुत सारे टेलीग्राम ग्रुप में हो, बहुत सारे व्हाट्सएप ग्रुप में हो, फेसबुक पे हो, लिंक्डइन पे हो, ट्विटर पे हो, जहां पर भी आप हो, आप इस वीडियो को शेयर कर दें। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, अपने फैमिली ग्रुप में शेयर करें, जो लोग ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं उनके साथ शेयर करें। बहुत सारे कॉल, बहुत सारे टिप्स के ग्रुप में यार एडेड हो, मुझे पता है, शेयर कर दो वहां पर। और हमें एक स्क्रीनशॉट भेज दो इस नंबर पे nine seven four eight one seven double three double three. तो हमारा जो बंदा ये नंबर लेके बैठा है वो आपको ये प्रेजेंटेशन दे देगा या एक लिंक दे देगा जहां से आप ये प्रेजेंटेशन डाउनलोड कर सकते हो। तो प्रेजेंटेशन डाउनलोड करो और रखो अपने पास, रेफर करो।
लोग सीखने के इच्छुक होते हैं और हमारे पास बहुत सारी क्वेरीज आती हैं कि सर आप सिखाते हो कि नहीं। यस, हमारा मेंटरशिप प्रोग्राम है, ये स्टॉक क्लब हमारा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू हम मेंटरशिप प्रोग्राम अपना डिलीवर करते हैं। तो मेंटरशिप क्या है? मेंटरशिप बेसिकली Technical Analysis के ऊपर होती है, जो कि हमारे एम, हमारा गोल होता है कि आपकी जो ट्रेडिंग जर्नी है वो थोड़ा स्मूथ कर दें हम। तो 120 घंटे का लर्निंग प्रोग्राम है जहां पर हम price action, momentum, market breadth के ऊपर और जो आ, हमारी स्ट्रैटेजी की मॉड्यूल्स हैं उसके ऊपर हम आपके साथ डीप डीपली डिस्कशंस करते हैं। Short term strategy, medium term strategy, long term strategy, तीनों पे बात करते हैं। उन सब स्ट्रैटेजी से रिलेटेड जितने स्कैनर्स हैं हम वो स्कैनर्स आपके साथ शेयर करते हैं। लाइक ऑल्टरनेट वीकेंड्स जो डिस्कशंस होती हैं, क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, लाइव मीटिंग होती है जहां पर आप अपने अपने सवाल, अपने जवाब, अपने डाउट्स जो भी है मेरे साथ डिस्कस कर सकते हो। कम्युनिटी है हमारी, हमारे ट्रेडर्स की, लाइक हमारे मेंटीज की, उस कम्युनिटी का आपको पार्ट बनाते हैं, हिस्सा बनाते हैं। वो हमारे मेंबर्स जो हैं वो भी काफ़ी चार्ट्स वगैरह शेयर करते हैं, काफ़ी डिस्कशंस वहाँ पर भी होती है। तो बहुत अच्छा ब्रेनस्टॉर्मिंग आपको हमारी कम्युनिटी से मिलता है। तो 120 घंटे का प्रोग्राम है और हमारी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि आप ये जब प्रोग्राम ज्वाइन करो तो आप अपना एफर्ट पुट इन करो। लाइक दिन के अगर 2-3 घंटे आप अच्छी तरह से एफर्ट दे सकते हो, आप ध्यानपूर्वक अगर लर्निंग में डेडिकेट कर सकते हो, then you can join this program. लेकिन अगर आपको लगता है कि ये प्रोग्राम से आपको कोई शॉर्टकट मिल जाएगा या कोई आपको कोई मैजिक कैप्सूल मिल जाएगा या कोई जादू की छड़ी मिल जाएगी जो कि तुरंत ही आपको लाइक एटीएम की तरह पैसे निकाल के देना शुरू कर देगी मार्केट से, तो ये पॉसिबल नहीं है, राइट। चाहे आप मेरा प्रोग्राम करो, चाहे आप दुनिया में किसी का भी प्रोग्राम करो, अगर कोई आपको प्रॉमिस करता है कि इस तरह से अगर आप उनके प्रोग्राम को ज्वाइन करते हो तो आप अपने लॉसेस रिकवर कर लोगे या आप, आप बहुत, आप बहुत धनी हो जाओगे, तो आप फर्स्ट आप पहले जाके उनके प्रोग्राम को ट्राई करिए, बिंदास जाइए। हमारे पास इस तरह के कोई भी झूठे फेक प्रोमिसेस नहीं है। अगर आप एफर्ट पुट इन करोगे, हमने जो मेथड्स बताए हैं उस पर आप काम करोगे, उसको प्रैक्टिस करोगे, उस पर बैक टेस्ट करोगे, डीप डाइव करोगे, उस पर अपना टच लगाओगे, राइट। जो मेरे लिए काम करता है वो जरूरी नहीं आपके लिए काम करे, क्योंकि मेरा माइंडसेट अलग है, आपका माइंडसेट अलग है, राइट। तो हमारे methods of course back tested हैं, हम लोगों ने बहुत सारे चार्ट्स पे पूरे मेथड्स को बैक टेस्ट किया है। लेकिन अगर आप उस मेथड को फर्दर रिफाइन कर सकते हो अपने तरीके से, तो वहीं पर मैजिक क्रिएट होता है, राइट। हमने जो अपने गुरु से सीखा था, हमने जो अपने मेंटर से सीखा था, उसको हम लोगों ने तोड़ मरोड़ के थोड़ा सा चेंज वेंज करके अपनी तरह से हमने इस्तेमाल किया और फिर हम आपको वो सिखाते हैं। अब आप उसको फर्दर एनहेंस कर सकते हो, तोड़ मरोड़ के अपनी तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। हमारे मेंटीज करते भी हैं, उनको बहुत फायदा मिल रहा है। और ये नहीं, बाकी देखिए सब वर्ग से, like lawyers, chartered accountants, Models, actors, doctors, right, housewives, even business people जो है, सब सब हमारे पास हमारे ग्रुप में है और सब सीख रहे हैं, राइट। तो एक्टिव आपको रहना है लर्निंग में। ट्रेडिंग मार्केट के दौरान आपको स्क्रीन देखने की जरूरत नहीं पड़ती है। मार्केट के दौरान आप बिंदास अपना काम कर सकते हो। हमारा काम ईओडी शुरू होता है, मार्केट के बाद शुरू होता है। एनालिसिस एनालिसिस जो भी होती है मार्केट के बाद होती है। मार्केट के दौरान सिर्फ आपको ट्रेड पंच करना होता है। और आजकल ब्रोकर्स ऐसे हो गए हैं कि आपको मार्केट के दौरान भी ट्रेड पंच नहीं करना पड़ेगा, जीटीटी ऑर्डर वगैरह लगा के आप अपने ट्रेड्स को पहले से लगा सकते हो, वट एवर इट इज। लेकिन द मेन पॉइंट इज कि आपको मेहनत करनी है, आपको एफर्ट डालना है। अगर आप रेडी हो देन यू आर वेलकम. अगर आप रेडी नहीं हो, आपको लगता है कि कोई शॉर्टकट मिलेगा, देन प्लीज आपके पैसे बर्बाद होंगे, आपका टाइम बर्बाद होगा, ओके। इसके अलावा फ्रेंड्स हमारे बहुत सारे शॉर्ट प्रोग्राम्स भी हैं। तो अगर आप को आप, आप अगर अपनी एग्जिस्टिंग स्किल्स को अपस्किल करना चाहते हो तो आप ये हमारे शॉर्ट प्रोग्राम्स ज्वाइन कर सकते हो। देखिए RSI के ऊपर एक प्रोग्राम है, जब हम अभी RSI की बात कर रहे थे तो RSI के ऊपर एक प्रोग्राम है, इसमें 20 RSI की स्ट्रैटेजीज हम लोगों ने बता रखी है। उस ये प्रोग्राम आप ज्वाइन कर सकते हो। हमारा Price Action का प्रोग्राम बहुत लोगों ने लिया है और बहुत लोग इसकी बहुत तारीफ कर रहे हैं और बहुत लोग वो इससे बहुत फायदा हुआ है। तो ये Price Action का प्रोग्राम जो है ये भी आप ज्वाइन कर सकते हो। उसके अलावा हमारे ऑप्शन का प्रोग्राम है यहाँ पर, ये ऑप्शन ट्रेडिंग का प्रोग्राम भी बहुत लोगों ने लिया। अभी फिर अभी जो लेटेस्ट दो हफ्ते पहले मार्केट गिरी उस पर हमारे ट्रेडर्स ने बहुत अच्छा पैसा बनाया ऑप्शन में ट्रेड करके, जो इन्होंने प्रोग्राम लिया था। हमारे पास बहुत स्क्रीनशॉट भी भेजे उन्होंने कि सर बहुत अच्छा हम लोगों को फायदा मिला। तो ये प्रोग्राम भी बहुत अच्छा प्रोग्राम है, अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो। और अगर आपको ये प्रोग्राम लेकर लगता है कि नहीं अब आपको मेंटरशिप करनी चाहिए, आपके लिए फिट है हमारा तरीका, तो आप मेंटरशिप में अपग्रेड कर लीजिए। थर्टी डेज के अंदर अगर आप मेंटरशिप में अपग्रेड करते हो तो आपने इन प्रोग्राम्स में जितने भी इन्वेस्टमेंट की है विद इन थर्टी डेज हम उसको आपके मेंटरशिप फी से एडजस्ट कर देंगे, राइट। तो अब आगे बढ़ते हैं सेकंड स्ट्रैटेजी की तरफ, जहां पर वही हमें स्ट्रॉन्ग मोमेंटम एनवायरनमेंट, स्ट्रॉन्ग, बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम एनवायरनमेंट में ट्रेड करना है RSI को यूज करके। मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस तो हम करेंगे ही, मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस और RSI जो है वो आज का शीर्षक है। तो strong trending environment, strong momentum environment में ट्रेड करना है कैसे, तो यहाँ एक ही सेटअप देख लेते हैं, इसके कंडीशंस देख लेते हैं। तो इसका पहला कंडीशन है कि वीकली RSI 60 के ऊपर होना चाहिए, वीकली RSI 60 के ऊपर होना चाहिए। वीकली प्राइस जो है वो कंसोलिडेशन से बाहर आनी चाहिए, राइट। वीकली प्राइस जो है कंसोलिडेशन से बाहर आनी चाहिए। वीकली प्राइस 40 मूविंग एवरेज के ऊपर होना चाहिए। ये वीकली वीकली पे आपको देखनी है ये चीजें, ये तीनों चीजें।
ये तीनों चीजें वीकली पे देखनी है। डेली पे क्या देखना है, डेली प्राइस जो डेली RSI है वो 40 के ऊपर होना चाहिए और उसका स्लोप जो है ऊपर की तरफ होना चाहिए, और साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग प्राइस वॉल्यूम पैटर्न होना चाहिए। ये तो बहुत जरूरी है, value area strong price pattern होना चाहिए, राइट। तो ये स्ट्रैटेजी को देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग स्ट्रैटेजी है। यहां पर हम देखते हैं क्या देख रहे हैं। देखिए प्राइस डाउन ट्रेंड में थी, प्राइस बेस बनाती है। यहां पर वीकली पे, वीकली चार्ट पे जो है आप देखिए RSI जो है 60 के ऊपर आ गई। अच्छा, ये इस स्ट्रैटेजी में ना एक बहुत बड़ा ट्विस्ट है, मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। वैसे बहुत लोग ये स्ट्रैटेजी इंटरनेट पे बताते हैं और उनको अपना नाम देते हैं। देखिए ये स्ट्रैटेजी एक किताब में थी, ट्रेड लाइक अ कसिनो बोलकर, वहीं पर ये स्ट्रैटेजी थी, वहीं से ये स्ट्रैटेजी उठाई हुई है। अब लोग उसे अपना नाम देकर बेचे या कुछ भी देकर बेचे, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने आपको थ्रू बता दी, मैंने पहले भी इसके बारे में चर्चा की है कि ये स्ट्रैटेजी उस किताब से उठाई हुई है और लोगों ने उसको मिक्स करके अपने नाम को देकर बेच दिया। इस स्ट्रैटेजी में बहुत बड़ा कैच है, मैं आपको बताऊंगा, और ये सही आप देखिएगा कि आप इस समझने का कोशिश करिएगा उस कैच को। तो यहाँ पर जो देखिए वीकली स्ट्रैटेजी जो है, जो वीकली RSI है जो 60 के ऊपर है, यहां पर आप प्राइस पैटर्न को देखिए। जैसे हमने कहा कि हमें प्राइस से, हमें प्राइस से सिग्नल लेना है, हमें प्राइस कंफर्म करेगा कि भाई यहां पर सही में पार्टिसिपेशन हो रही है। तो ये वाले कैंडल को देखिए, इस पर वॉल्यूम देखिए, और उसके बाद यहां पर जो एडवांस हो रही है उस पर आप देखिए स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स है, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम्स है। इसका मतलब पार्टिसिपेशन है, राइट, पार्टिसिपेशन है। एक चीज का ध्यान रखना है कि यहां पर देखिए, यहां पर बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो हमें क्या चाहिए कि हमें, हमें चाहिए कि इस कंसोलिडेशन एरिया से ना प्राइस बाहर निकल जाए, क्योंकि अगर यहां से प्राइस यहां पर जाती है और फिर यहां पर अगर रेजिस्टेंस खा जाती है तो प्राइस नीचे की तरफ चला जाएगा। तो जब मैंने कहा ना कि हम कभी भी अं-, अंदाजा में तीर नहीं छोड़ेंगे, हम यहां पर बाय नहीं करेंगे, we will not buy here, right, हम यहां बाय नहीं करेंगे आउटराइट, हम वेट करेंगे। तो ये कंसोलिडेशन से अगर प्राइस बाहर निकले तो it will be a like go go situation for us. इसका मतलब कि भाई अच्छा कंसोलिडेशन से प्राइस टूट गया। जैसे मैंने आपको कहा कि कंसोलिडेशन से प्राइस टूटना बहुत जरूरी होता है, वैल्यू एरिया से प्राइस बाहर निकलना बहुत जरूरी होता है। अभी यहां पर कोई वैल्यू एरिया की क्रिएशन नहीं हुई, यहां पर हुई थी वैल्यू एरिया की क्रिएशन। अभी देखिए इस वैल्यू एरिया से प्राइस बहुत दूर है, तो हमें वेट करना है कि एक और वैल्यू एरिया की क्रिएशन हो, एक और वैल्यू एरिया की क्रिएशन हो, उसकी हमें वेट करना है। और यहां पर देखिए वही मिल रहा है हम लोगों को कि प्राइस जो है ब्रेकआउट हुआ, प्राइस इस रेजिस्टेंस से ब्रेकआउट हुई जिस रेजिस्टेंस की हम बात कर रहे थे, और प्राइस यहां पर देखिए वो वैल्यू एरिया क्रिएट कर रही है, वो वैल्यू एरिया प्राइस यहां पर। यही चीज हमें चाहिए, यही चीज हमें चाहिए। और RSI देखिए आप जो है वो 60 के ऊपर ही है और इसकी स्लोपिंग, स्लोप भी ऊपर की तरफ है, तो हमें यही चाहिए। अब ये मिलने के बाद हम इसे डेली टाइम फ्रेम पे स्विच करेंगे और अपनी एंट्री को रिफाइन करेंगे। डेली टाइम फ्रेम में हम क्या देख रहे हैं कि यहां पर एक ट्रायंगल बन रहा है, ट्रायंगल बन रहा है और यहां पर देखिए RSI का स्लोप जो है 50 पे बाउंस कर रहा है RSI, और यहां पर जो RSI का स्लोप है वो ऊपर की तरफ है। ओके, तो यहां पर ब्रेकआउट हमने मिला, यहां पर ब्रेकआउट मिलेगा तो हम यहां पर अपनी एंट्री करेंगे और उसके बाद यहां पर अपना एसएल प्लेस करेंगे और यहां से हमें ब्रेकआउट मिलता है और बहुत अच्छा मूव हमें यहां से प्राइस मिलती है, प्राइस की बहुत अच्छी मूव हमें मिलती है। तो इस तरह से जो है आप, आ, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करके RSI और Price Action को यूज करके swing trading strategy, momentum trading strategy बना सकते हैं। अब देखिए क्यों, क्यों मैं बोल रहा था कि momentum बहुत स्ट्रांग में क्या फायदा होता है। देखिए ये, ये वो एरिया है, ये वो एरिया है जहां पर प्राइस जो है अप ट्रेंड में थी और RSI जो है वीकली टाइम फ्रेम पे, ये वीकली टाइम फ्रेम है और ये डेली टाइम फ्रेम पे, RSI weekly time frame, daily time frame पे दोनों पे 60 के ऊपर थी। तो look at the move, look at the strength, है ना। अब आप पूछोगे कि सर वो क्या बता रहे थे आप कि इसमें भी एक कैच है, इसमें भी एक, अ, मजेदार झोल है, वो क्या चीज़ है सर, क्या, क्या चीज़ के बारे में आप बता रहे थे? लास्ट स्ट्रैटेजी में हम लोगों ने आपको कहा कि वो स्ट्रैटेजी लॉन्ग और शॉर्ट दोनों कंडीशंस में काम आ जाएगी। इस स्ट्रैटेजी का परफॉर्मेंस लॉन्ग साइड ट्रेड करने में बहुत सही है, शॉर्ट साइड पे ये इतना ट्रेड नहीं करेगा। तो अगर इस स्ट्रैटेजी को हम स्पेसिफिकली उस एनवायरनमेंट में बात करें जब वीकली और डेली टाइम फ्रेम पे, लाइक वीकली और डेली टाइम फ्रेम पे दोनों पे अगर RSI 40 के नीचे चली जाए और उसके बाद आप इस स्ट्रैटेजी को ट्रेड करो, तो जो रिजल्ट्स आपको लॉन्ग साइड में मिलेंगे, जो हमने देखा कि long daily like sloping up, slope up above 40, और वीकली जो हमने कहा कि RSI 60 के ऊपर होना चाहिए। इसको अगर हम रिवर्स कर दे और इसे हम शॉर्ट साइड में अगर ट्रेड करें, राइट, कि जब RSI वीकली 40 के नीचे हो, लाइक 40 के नीचे हो और RSI का डेली का स्लोप जो है वो डाउन स्लोपिंग हो, तो ये स्ट्रेटेजी जो है ये इतना अच्छा काम नहीं करेंगी। It will be a failure, it will be a failure.
बैक टेस्ट किया। हम लोग कोई भी चीज जो है सरफेस लेवल पे बिलीव नहीं करते, वी बैक टेस्टेड इट। और उसी किताब में, उसी किताब में ये चीज लिखी हुई है कि ये स्ट्रैटेजी जब उन ऑथर ने ट्राई की थी लॉन्ग साइड में, तो ये लॉन्ग साइड में उनको ज्यादा फायदा हुआ था, शॉर्ट साइड में इनको फायदा नहीं हुआ था। शॉर्ट साइड में इस स्ट्रेटेजी में फायदा हो सकता है, लेकिन उसके लिए थोड़ा सा इसे ट्वीक करना पड़ेगा, थोड़ा सा इसमें तड़का लगाना पड़ेगा। क्या है वो तड़का, वो आपके ऊपर छोड़ दिया। वीकेंड थिंकिंग, सोचो, समझो और जानने की कोशिश करो, इसमें एक अलग तड़का लगेगा। ओके, तो ये एक कैच था इस स्ट्रेटेजी में। तो आ, आज का सेशन मेरे ख्याल से काफी प्रोडक्टिव रहा आपके लिए, और मैं ये आशा करता हूं कि बहुत चीज आपने सीखी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। तब तक के लिए मैं Bharat Jhunjhunwala आप सबसे इजाजत मांगता हूं। Keep earning, keep learning, keep sharing. जय हिंद, जय भारत, स्टे सेफ।